नमस्कार बच्चे, और बताइए कैसे हो आप। चलो आज हम बात करने वाले हैं स्पेशली जेट से रिलेटेड ही टॉपिक लेके चलेंगे, और जेट से रिलेटेड टॉपिक में हम डिस्कस करेंगे एक नया टॉपिक रिएक्शंस। जो इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे हैं वो हिंदी मीडियम को समझने की कोशिश करो, इंग्लिश मीडियम में टाइम लग रहा है, जैसे ही वो कवर हो जाएगा मैं अपने आप आपको कंफर्म करा दूंगा, ठीक है। रिएक्शंस, तो देखिए हम पहले बात करेंगे किसकी, कि रिएक्शंस क्या होती है। रिएक्शंस वो होती है जो क्रियाकारकों से, रिएक्टेंट से और प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो जाए, क्रियाकारकों से उत्पाद में परिवर्तित हो जाए। तो देखिए रिएक्शंस में क्रियाकारक उत्पाद में बदलते हैं, या बोलो कि जो क्रिया करने वाले होते हैं उन्हें क्रियाकारक कहते हैं, ठीक है। अब जो क्रियाकारक हैं, जैसे इसमें ए और बी हैं, वो ए और बी जब भी रिएक्शन करके सी और डी या एक्स या वाई या जेड जो भी बनाएंगे, जो उत्पाद बनाएंगे, वो इसलिए बनता है कि उसकी स्टेबिलिटी बढ़ जाए या उसका स्थायित्व बढ़ जाए। अगर ऐसा पॉसिबल नहीं हो रहा है तो, तो ये जो रिएक्शंस होती है उस रिएक्शंस में जो क्रियाकारक से उत्पाद बनता है वो उत्पाद वापस से कन्वर्ट होके क्रियाकारकों में ही कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। तो हमने ये बात बिल्कुल सिंपल सी कह दी क्या, कि क्रियाकारकों से, क्रियाकारकों से उत्पाद का बनना, और डिफाइन करें तो निश्चित तापमान, मतलब टेम्परेचर जो है उसको फिक्स कर दो, टेम्परेचर फिक्स, प्रेशर फिक्स, निश्चित ताप दाब पर सामान्य या सामान्य ताप जिसको बोल रहे हैं, ठीक है, पर क्रियाकारकों से उत्पाद में परिवर्तन होना क्या कहलाता है, वो कहलाता है अभिक्रिया, ठीक है। अब जो ये अभिक्रिया है, इस अभिक्रिया में हमारे पास कुछ चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है, या बोलो कुछ एनर्जी की ज़रूरत पड़ती है। उनमें से दो एनर्जी हैं, कौन कौन सी, एक तो है देहली ऊर्जा, कौन सी, देहली ऊर्जा। अब ये देहली ऊर्जा क्या होती है, सुनिए। देहली ऊर्जा वो मिनिमम एनर्जी है जो क्रियाकारक के जो अणु होंगे या परमाणु होंगे उनके लिए आवश्यक होती है। न्यूनतम ऊर्जा जो अभिक्रिया करने के लिए आवश्यक होती है उसे हम क्या कहते हैं, उसे हम कहते हैं देहली ऊर्जा। ठीक है, दूसरी सक्रियण ऊर्जा, क्रियाकारकों को उत्पाद में परिवर्तित करना चाहते हो तो उसके लिए जो आप एनर्जी की रिक्वायरमेंट रहती है उस एनर्जी को हम कहते हैं क्या, सक्रियण ऊर्जा। ठीक है, अब फिर कंडीशन देखना, कंडीशन यह है कि अब मैं बात कर रहा हूं कि देहली ऊर्जा आपने बोल दिया, सक्रियण ऊर्जा आपने बोल दिया, ये वाली एनर्जी अगर मैं जनरल एग्जांपल में देखूं तो क्या होगी, सुनिए। देहली ऊर्जा आप ऐसे बोल के चलो कि आप जिस एग्जाम की तैयारी कर रहे हो वो एग्जाम के लिए आपने सब्जेक्ट जो चूज किया था और उसके कारण आपकी खुद की जो एनर्जी है, आपकी खुद की एनर्जी है ना वो, उसे हम बोलेंगे देहली ऊर्जा, थ्रेशोल्ड एनर्जी। ठीक है, कैसे कि देहली ऊर्जा आपको मैं ऐसे बोल दूंगा कि आपने खुद ने जो एग्रीकल्चर सब्जेक्ट लिया है, बायो ली है या फिर आपने मैथ ली है, तो उसके लिए वो जो मिनिमम एनर्जी आपके पास, वो मिनिमम क्वालिफिकेशन आपकी क्या है, थ्रेशोल्ड एनर्जी, देहली ऊर्जा। ठीक है, अब बात करें सक्रियण ऊर्जा। आपने सब्जेक्ट ले लिया पर आपको उस सब्जेक्ट में कंपटीशन को फाइट करने के लिए जो एनर्जी की जरूरत पड़ेगी उस एनर्जी को बोलेंगे एक्टिवेशन एनर्जी या सक्रियण ऊर्जा। इसे हम ई ए से भी दिखाते हैं, ई ए। ठीक है, एक्टिवेशन एनर्जी हम बोलते हैं, energy activation, activation A for activation, E for energy, है ना। तो मैं बात करने वाला हूं थ्रेशोल्ड एनर्जी, सक्रियण ऊर्जा। तो देखिए अब हम बात करें कैसे सर ये कौन सा टॉपिक चल रहा है, तो इस टॉपिक में आपको और डिस्क्राइब, थोड़ा सा डिस्क्राइब कर दूं कि मैं जो टॉपिक ले रहा हूं ये टॉपिक आपको कौन कौन से पॉइंट कवर करेगा। ये आपको कवर करेगा रिएक्शंस में chemical equilibrium, ionic equilibrium, rate of reaction, chemical kinetics में थ्रेशो और थर्मोडायनेमिक्स, चार टॉपिक्स को कवर करेंगे। उससे पहले हम कुछ टाइम तक या बोलो आप एक लेक्चर तक ये डिसाइड कर लेते हैं कि ये रिएक्शन से रिलेटेड हमारे पास कौन-कौन से पॉइंट आएंगे। तो मेरे पास एक पॉइंट आ गया थ्रेशोल्ड एनर्जी या बोलो आप देहली ऊर्जा का, एक आ गया कौन सा सक्रियण ऊर्जा का। ठीक है, अब देखो ये जो थ्योरी लिखी हुई है इसको आराम से आप पढ़ सकते हो। ठीक है, इसको जब आप पढ़ते हो तो उसके टाइम पॉज कर लिया करो आपके वीडियो को और उसको ध्यान से लिख लिया करो या पढ़ लिया करो। ठीक है, देखिए सक्रियण ऊर्जा में हमने लिखा है जैसे जैसे क्रियाकारकों का सतही क्षेत्रफल बढ़ता जाता है अर्थात चूर्णित रूप बढ़ जाता है, अभिक्रिया की दर या अभिक्रिया का वेग बढ़ जाता है। ये बिल्कुल कॉमन सी बात है कि अगर मैं किसी चीज की रिएक्शंस को बढ़ाना चाहता हूँ या आप बोलो कि आपको उत्पाद जल्दी से मिले, तो आप देखो कि पानी में चीनी घोलो, ठीक है। तो जब तक वो चीनी घुलेगी, उस चीनी को आप पीस के या बोलो कि उसके कण जो है उनके जो, जो आपने जिस साइज की चीनी है उसको पीस के जो उसका मिक्सचर पाउडर फॉर्म बना दिया, या उसको क्या बोलते हो आप, बूरा बोलते हो, वो वो बना दिया। तो उस पाउडर फॉर्म से अब इतनी ही चीनी को आप पानी में घोल रहे हो एक लीटर में, और इतनी ही उस चीनी के पाउडर को घोल रहे हो, तो आपने क्या किया, उसका सरफेस एरिया बढ़ा दिया ना, उसके कणों को जो एक दूसरे से जुड़े हुए थे उनको तोड़ के अलग कर दिया। तो अब जो पानी में आप घोलोगे तो वो आपको बहुत तेजी से घुल जाएगा, यानी कि आप बोलो कि उसका अभिक्रिया की दर या वेग जो है वो स्पीड जो है वो बढ़ जाती है। कब? सरफेस एरिया बढ़ाने पर। ठीक है, ये क्वेश्चंस में आपको कभी न कभी कहीं न कहीं फेस करना पड़ेगा, ऐसे हो सकता है, ऐसे बोल दिया जाए सक्रियण ऊर्जा सरफेस एरिया बढ़ाने पे बढ़ती है या सरफेस एरिया घटाने पर घटती है, या नहीं पता सतही क्षेत्रफल बढ़ाने पर बढ़ती है या सतही क्षेत्रफल बढ़ाने पर घटती है या नियत रहती है। ठीक है, तो इन तीनों में से आपके पास आंसर आएगा कि सतही क्षेत्रफल बढ़ाने पर उसकी रेट ऑफ रिएक्शन जो है, अभिक्रिया की दर जो है वो बढ़ जाती है। ठीक है, उसके बाद ये तो दो पॉइंट आएंगे आपके पास, एक तो थ्रेशोल्ड एनर्जी, एक एक्टिवेशन एनर्जी के। अब बात करेंगे किसकी, अब बात करेंगे हम उत्प्रेरक की। तो सुनिए, अब वही बात अपन ऐसे कर लेते हैं कि आपने क्या बोला अभी थोड़ी देर पहले कि सर, आपने यूं बोला कि सर जो आप कह रहे हो कि एक्टिवेशन एनर्जी जो होती है वो आपको जिस पढ़ाने पर मिलती है, या बोलो कि आपको आपकी कंपटीशन को फाइट करने के लिए जो एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है जब आपने जाके कोई इंस्टीट्यूट ज्वाइन किया किया ना, तो वो आपकी एक्टिवेशन एनर्जी है। अब उस इंस्टीट्यूट में आपके जो एनर्जी को, एक्टिवेशन एनर्जी को बढ़ाने का या घटाने का काम कर रहे हैं उनको बोलते हैं टीचर, और teacher just like a catalyst या उत्प्रेरक, समझे। तो उत्प्रेरक क्या होंगे, ऐसे पदार्थ होंगे, ऐसे कण होंगे, ऐसे अणु होंगे, ऐसे या तत्व होंगे जो किसी भी रिएक्शंस को कंट्रोल करते हैं, जस्ट लाइक टीचर। तो आप इस सोच सकते हो कि टीचर जो होते हैं वो टीचर कैटलिस्ट ही होते हैं, सही है। तो टीचर कैटलिस्ट हो गया, इंस्टीट्यूशन जिसमें आप जाके पढ़ रहे थे वो आपकी एक्टिवेशन एनर्जी हो गई, ठीक है। और जो आपने सब्जेक्ट चूज किया था वो आपकी थ्रेशोल्ड एनर्जी हो गई, हो गई ना। तो कैटलिस्ट जो होंगे वो ऐसे पदार्थ होते हैं जो अभिक्रिया को नियंत्रित करते हैं। देखो आपके दिमाग में ऐसे लगता है कि सर हमने ऐसे नहीं पढ़ा, हमने तो ये पढ़ा है कि उत्प्रेरक वो होते हैं जो किसी भी अभिक्रिया की दर को बढ़ा देते हैं, बढ़ा देते हैं नहीं, घटा भी सकते हैं, बढ़ा भी सकते हैं, आप ऐसे याद करो, या उसको मैं अपनी लैंग्वेज बोलूँ नियंत्रित कर लेते हैं, कंट्रोल कर लेते हैं, उससे हम बोलते हैं क्या, कैटलिस्ट या बोले उत्प्रेरक।
ऐसे पदार्थ जो अभिक्रिया को नियंत्रित करते हैं उन्हें हम क्या बोलते हैं? उत्प्रेरक। सही बात है। देखो अब उत्प्रेरक को टीचर, टीचर उत्प्रेरक की तरह काम कर रहा है, तो ये बात आपको लग गया होगा कि टीचर जो हो अगर, अगर वो ओरिजिनल टीचर है ना तो ही बात करेंगे उसकी क्या कि सर वो अगर एक स्टूडेंट बहुत वीक है तो उसमें इतनी एक्टिवेशन एनर्जी बढ़ा, बढ़ाता है, सक्रियण ऊर्जा इतनी देता है उसे कि उसे ऐसे लगता है कि सिलेक्शन हो जाएगा। इसका मतलब वो जो कैटलिस्ट है, वो जो उत्प्रेरक है, वो कैसा है? पॉजिटिव टाइप का है कि नहीं। और कुछ ऐसे भी होते हैं उपद्रवी जिनको कंट्रोल करने के लिए ऐसे बोला जाता है कि भाई तेरी लाइफ में तेरा कुछ नहीं होगा। इसका मतलब वो उस टाइम पे वो टीचर उस स्टूडेंट के लिए, उस पदार्थ के लिए, उस अणु के लिए क्या कर रहा है? ऋणात्मक या नेगेटिव कैटलिस्ट की तरह रिएक्ट कर रहा है। कर रहा है नहीं कर रहा? तो सोचिए एक्टिवेशन एनर्जी किसी में ज्यादा है, सक्रियण ऊर्जा किसी में ज्यादा है। देखो मैंने क्या बोला है आपको, अगर किसी में सक्रियण ऊर्जा ज्यादा है, है ना, तो अगर एक्टिवेशन एनर्जी ज्यादा है तो रेट ऑफ रिएक्शन ज्यादा आएगी, या आप बोलो कि सिलेक्शन ज्यादा होंगे। सही बात है। और अगर उस एक्टिवेशन एनर्जी को कैटलिस्ट कंट्रोल करे और जो कैटलिस्ट है वो धनात्मक हो तो सक्रियण ऊर्जा को और तेज बढ़ाएगा। सही है। तो सक्रियण ऊर्जा जो है वो धनात्मक उत्प्रेरक से क्या हो जाएगी? कंट्रोल हो जाएगी। धनात्मक उत्प्रेरक उस रेट ऑफ रिएक्शन को बढ़ा देगा। सही बात है। अगर रेट ऑफ रिएक्शंस को बढ़ाना है तो धनात्मक उत्प्रेरक का काम आना चाहिए और धनात्मक उत्प्रेरक सक्रियण ऊर्जा को कंट्रोल करना चाहिए। तो सक्रियण ऊर्जा, सक्रियण यानी सक्रिय करने के लिए जो ऊर्जा है वो धनात्मक उत्प्रेरक देने पर ऐसे लगता है कि सिलेक्शन आसानी से हो जाएगा, यानी कि सक्रिय होने के लिए जो ऊर्जा का मान है वो कम लगता है। अगर अभी भी समझ में नहीं आ रहा है तो अपन देखें यहाँ पे एक ग्राफ बनाते हैं, फिर उसमें चेक करते हैं कि ये ऐसे कैसे बोल दिया मैंने। देखना, मैं आपको एक ग्राफ बना रहा हूँ, उस ग्राफ में आप ध्यान से समझना कि मैं आपको क्या समझाऊंगा, है ना। ये एक ग्राफ बनाया, ठीक है। यहाँ पे आप क्या करेंगे, यहाँ पे आप क्रियाकारक ले लेंगे, क्रियाकारक से उत्पाद बनाएंगे, ठीक है। मतलब मैं ऐसे बोल दूं कि रिएक्टेंट से प्रोडक्ट बनाएंगे और यहाँ पे एक्टिवेशन एनर्जी ले लेंगे, ठीक है भाई। तो देखिए सपोज करो यहाँ पे ए, ये ए किसमें कन्वर्ट होना चाहता है, बी में, ठीक है। अब ए बी में अपने आप कन्वर्ट होगा तो उसके लिए जो मिनिमम एनर्जी होगी उसे तो बोलेंगे हम देहली ऊर्जा। क्या बोलेंगे, देहली ऊर्जा, ठीक है। अगर ये ए ए से बी में कन्वर्ट हो बिना किसी के कुछ एनर्जी लिए, तो वो जो मिनिमम एनर्जी उसे चाहिए, कहने का पर्पज है कि आप अगर हो और आप आपका सिलेक्शन करा के बी में कन्वर्ट होना चाहते हो तो आपको जो एक एनर्जी की रिक्वायरमेंट पड़ेगी वो एनर्जी यहाँ तक के लिए होगी, होगी नहीं यहाँ तक। इसे हम बोलेंगे कि बिना उत्प्रेरक के आपने उसे सक्रियण ऊर्जा जितनी थी उस, उस स्टूडेंट ने अपनी लगाई और सिलेक्शन ले लिया, ठीक है। अब बात करें क्या, अब आपके पास आ गए कैटलिस्ट। कौन आ गए, कैटलिस्ट। तो देखिए अगर उत्प्रेरक अगर आपके पास आ जाते हैं तो उत्प्रेरक या तो धनात्मक होगा या ऋणात्मक होगा, होगा नहीं होगा। तो या तो वो धनात्मक उत्प्रेरक है, सपोज करो धनात्मक उत्प्रेरक को आप मेरी तरह मान के चलो कि मैं अगर आपको पढ़ा रहा था तो आपको ऐसे लगता है कि सर सिलेक्शन आराम से हो जाएगा। इसका मतलब मैं आपको आपकी जो जो इतनी बड़ी एनर्जी खुद को लगानी थी ना, ये वाली एनर्जी दिख रही है आपको, ये एनर्जी, ये जो एनर्जी लगानी थी ना, इतना बड़ा पहाड़, ये पहाड़ आपको बिल्कुल ऐसे छोटा सा लगने लग जाता है। तो क्या बोला मैंने, छोटा सा लगने लग जाता है। इसका मतलब सक्रियण ऊर्जा आपको धनात्मक उत्प्रेरक की उपस्थिति में बहुत छोटी लगने लगती है। तो अगर आपके पास, अगर आपके पास क्या हो, धनात्मक उत्प्रेरक हो, तो ईए का मान कम हो जाता है। कैसे, देखो यहां से गिनो, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नौ किलो एनर्जी चाहिए थी। अब आपको ऐसा लग रहा है कि सर सात किलो एनर्जी में ही हमने क्या कर लिया, ए से बी में कन्वर्ट हो गए, हो गए नहीं हो गए। अगर मान लो आपको कभी हमें नेगेटिव बोलना पड़ता है तो हम ये बोलते हैं भैया ऐसे सिलेक्शन नहीं होगा। तो आप ये ए से और ए से बी में कन्वर्ट होने के लिए आपको इतना माइनस बोला जाता है, इतना डराया जाता है कभी-कभी कि यहाँ लगता है कि सर सिलेक्शन नहीं होगा, गलत ही आ गए इस लाइन में। तो ये जो उत्प्रेरक दिखाई दे रहा है, तो उत्प्रेरक जो है वो उत्प्रेरक ने क्या कर दिया, इस सक्रियण ऊर्जा को और बढ़ा दिया भाई जी। ये कितने लगने लग गई, बारह किलो के लगभग, सही है। तो हमारे पास कैसे क्वेश्चन आते हैं सुनिए, हमारे पास क्वेश्चन ऐसे आते हैं कि निम्न में से कौन सा कथन सही है। तो उस कथन में हमारे पास लिखा होता है क्या कि क्रियाकारक से उत्पाद में परिवर्तित होने के लिए सक्रियण ऊर्जा अधिक होना अधिक होना सही है या कम होना? तो आपको दिख रहा होगा कि सर सक्रियण ऊर्जा तो कम होना वो ही ज़्यादा बढ़िया है, बढ़िया है, बोलो है ना क्या कि सक्रियण ऊर्जा जितनी कम होगी उतनी ही जल्दी क्रियाकारक रिएक्टेंट will convert into product, है कि नहीं। तो ये बात समझ में आ गई होगी कि सक्रियण ऊर्जा कैसे समझ में आ, कैसे कवर करेंगे अपन, है ना। अब देखो और आगे की बात, आगे क्या कह रहे हैं, अभी हम ऐसे बोल रहे हैं कि यहां से एक कथन और बोलते हैं क्या कि धनात्मक उत्प्रेरक की उपस्थिति में सक्रियण ऊर्जा एक्टिवेशन एनर्जी बताओ घट जाती है, या सेकंड ऑप्शन बढ़ जाती है, या थर्ड ऑप्शन नियत रहती है, या फोर्थ ऑप्शन निर्धारित नहीं कर सकते। तो आप इस क्वेश्चन का आंसर खुद सोचो और सोचने के बाद में बताओ क्या आंसर आएगा। कमेंट करना, मुझे बताना कि सर ये आंसर आएगा। धनात्मक उत्प्रेरक की उपस्थिति में सक्रियण ऊर्जा जो होती है वो क्या हो जाती है, बोलो कम हो जाती है सर, सही बात है। तो ये तो है क्या कि धनात्मक उत्प्रेरक की उपस्थिति में और ऋणात्मक उत्प्रेरक की उपस्थिति में क्या होता है और कैसे हमें उसके प्रोडक्ट मिलते हैं, ठीक भाई। अब, अब हम इससे रिलेटेड और आगे की बात करेंगे, तो अभी आप वेट करो। देखो देखिए अब हम नेक्स्ट पॉइंट की बात कर रहे हैं, वो पॉइंट क्या है सुनना। ये देखिए सेकंड पॉइंट हमारे पास आ गया और सेकंड पॉइंट हमें कुछ और एक्सप्लेन कर रहा है, देखेंगे हम क्या क्या बोलता है वो। <clears throat> ऋणात्मक उत्प्रेरक लिखा है, तो ऋणात्मक उत्प्रेरक जो होगा वो हमें कैसे कैसे रिएक्शंस को कंट्रोल करेगा, जो सक्रियण ऊर्जा को बढ़ाकर अभिक्रिया के वेग को घटा दे उसे हम बोलते हैं ऋणात्मक उत्प्रेरक। अभी आपको देखा था, आपने देखा था सक्रियण ऊर्जा जो थी नॉर्मल थी उससे भी ज़्यादा ले गया था, तो वो क्या था, ऋणात्मक उत्प्रेरक था, ठीक है। तो दो तरह के उत्प्रेरक हमने बोला अभिक्रिया को घटाने और बढ़ाने के आधार पे कि या तो वो धनात्मक होगा या ऋणात्मक होगा। धनात्मक होगा तो सक्रियण ऊर्जा को कम कर देगा और ऋणात्मक होगा तो सक्रियण ऊर्जा को बढ़ा देगा। अगर मैं आईसीआर की बात करूं तो ये क्वेश्चन ऐसे पूछ सकते हैं कि सक्रियण ऊर्जा घटती है तो अभिक्रिया का वेग बढ़ेगा या घटेगा, आप सोचिए फिर मुझे बताना, ठीक है। तो हमने ये कंडीशंस तो बता दी कि सक्रियण ऊर्जा सर धनात्मक उत्प्रेरक में तो घट जाती है, ऋणात्मक में बढ़ जाती है, नहीं हो तो बीच में कहीं रहती है। पर अगर घट जाएगी सक्रियण ऊर्जा तो अभिक्रिया की दर जो है, रेट ऑफ रिएक्शन है, वो इंक्रीज होगी या डिक्रीज होगी, आप लोग मुझे कंफर्म करेंगे, ठीक है। देखिए आगे की बात, आगे हमारे पास पॉइंट आता है, वो ये कह रहा है कि जो उत्प्रेरक होते हैं उनमें एक क्वालिटी और होती है, क्या? होमोजीनियस और हेट्रोजीनियस टाइप के कैटलिस्ट होते हैं। समांगी, समांगी हिंदी में बोले समान अंग, जैसा क्रियाकारक हो, याद करें क्रियाकारक, ठीक है, और उत्प्रेरक दिखाई दे रहा है। तो देखिए ऐसे उत्प्रेरक जिनकी अवस्था क्रियाकारकों के समान होती है। ध्यान से देखना, मैं यहाँ पे उत्पाद की बात नहीं कर रहा हूं, मैं क्रियाकारक की बात कर रहा हूं। तो ऐसे उत्प्रेरक जिनमें, ऐसे उत्प्रेरक जिनमें, ऐसे उत्प्रेरक जिनमें क्रियाकारकों की जो अवस्था है वैसी ही अगर उत्प्रेरक की अवस्था हो तो वो हमेशा समांगी होगा। अगर क्रियाकारक में एक भी क्रियाकारक उत्प्रेरक के जैसा नहीं है तो वो हमेशा विषमांगी उत्प्रेरक होगा। ठीक है, देखिए सुनना, ध्यान से देखना। मैं एक एग्जांपल लिखा हुआ हूं, क्या लिखा हूं? ए एस, एस लिखा है ना, ये एस जी और इनका मतलब भी समझे। S means solid, L means liquid और जी मीन्स गैस। ठीक है, एस यहाँ पे एस लिखा है, मतलब, मतलब ए जो है वो सॉलिड फॉर्म में है, बी, बी भी सॉलिड में है, और यहाँ उत्प्रेरक जो है वो भी एस लिखा हुआ है, सॉलिड फॉर्म में ही होगा। तो इसका मतलब ये रिएक्शन जो है समांगी उत्प्रेरक रखती है। क्या रखती है? समांगी उत्प्रेरक रखती है। सेकेंड एग्जांपल में देखिए, ए गैस है, बी गैस है, पर जो उत्प्रेरक है वो सॉलिड दिखाई दे रहा है। ये गैस, ये गैस, ये सॉलिड, इसका मतलब ये हमेशा ऐसे एग्जांपल सपोज करें यहाँ सॉलिड होता, यहाँ गैस होता तो भी विषमांगी था, अभी विषमांगी है, और यहाँ सॉलिड, यहाँ सॉलिड और यहाँ गैस होता तो भी विषमांगी हो। कह रहा हूं ना, अगर क्रियाकारक और उत्प्रेरक दोनों में से कोई भी एक अलग अवस्था रखता हो तो वो हमेशा कहलाएगा क्या? विषमांगी कहलाएगा। समझ में आया? देखिए आगे लिखा हुआ भी है, एग्जाम्पल भी एक्सप्लेन कर रहा है आपको। क्या कह रहा है सुनिए, आपको कह रहा है कि समांगी अभिक्रिया ऐसी अभिक्रिया जिनमें क्रियाकारक और उत्पाद दोनों की अवस्थाएं समान समान होती है। ठीक है, देखो अवस्था गैस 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 गैस, इसका मतलब ये क्या है? समांगी अभिक्रिया। ठीक है, यहाँ उत्प्रेरक की बात नहीं कर रहा हूं मैं, अभिक्रिया की बात कर रहा हूं। अभिक्रिया समांगी हो सकती है, विषमांगी हो सकती है। उत्प्रेरक समांगी होते हैं, विषमांगी होते हैं। हम क्या पढ़ रहे हैं, हम बहुत बेसिक थॉट पढ़ रहे हैं जो हमारे आगे जाके क्वेश्चंस को सॉल्व करने में दिक्कत नहीं करे, चैप्टर पढ़ने में दिक्कत नहीं करे। ठीक है, तो देखिए समांगी विषमांगी हो गया। अब बात करेंगे क्या विषमांगी अभिक्रिया, ऐसी अभिक्रिया जिनमें कम से कम एक क्रियाकारक या उत्पाद की अवस्था अलग हो, उसे हम क्या बोलते हैं भाई, विषमांगी अभिक्रिया बोलते हैं। समझ में आ रही है मेरी बात? बात समझ में आ रही है? अब देखिए आगे डायरेक्शंस के बेस पे हम बात करेंगे। रिएक्शंस को देखो मैं कहाँ लेके आ जा रहा हूँ ना, आप उसी तरीके से उसे पढ़ें और वैसे के वैसे नोट भी करें, ठीक है। इस रिएक्शंस को पढ़ें, अच्छे से ध्यान से पढ़ते जाओ, लिखते जाओ, नोट करते जाओ। अगर आपको लग रहा है कि वीडियो स्पीड में चलता है तो उसकी स्पीड कम कर लिया करो, धीरे धीरे लिख लिया करो, ठीक है, पॉज कर लिया करो, लिख लिया करो, ठीक है। तो देखिए दिशा के आधार पर, डायरेक्शंस के आधार पे अगर मैं दिशा की बात करूं तो वही बात है, अभिक्रिया कहाँ जाएगी, या तो क्रियाकारक से उत्पाद में या उत्पाद से क्रियाकारक में, है कि नहीं। और ये ऐसा क्यों हो रहा है, स्थायित्व को बढ़ाने के लिए। तो हमारे पास अच्छे से दिमाग में बिठा रखा है ये बात तो मैंने। अग्र अभिक्रिया वह अभिक्रिया जिसमें अभिकारक जो होते हैं वो उत्पाद में बदल जाते हैं, मतलब क्रियाकारक जो होते हैं, रिएक्टेंट जो होते हैं, will convert into product, that is forward reaction, सही है। But if product convert into reactant that is backward reaction या बोलो रिवर्स रिएक्शन, इजंट इट। तो हमने बोला कि ये अग्र दिशा और पश्च दिशा में आपको बता दिया कि अभिक्रिया से क्रियाकारक, क्रियाकारक से उत्पाद बनेगा या उत्पाद से क्रियाकारक बनेंगे, सही बात है। अब देखिए, अब इन दिशा के आधार पे ही हम अभिक्रियाओं को फिर बदलते हैं। क्या ये तो अभिक्रिया होती है या तो उत्क्रमणीय, नाम सुना है उत्क्रमणीय। तो देखिए या तो वो अभिक्रिया होगी उत्क्रमणीय या होगी अनुत्क्रमणीय, समझना। अगर रिएक्टेंट से प्रोडक्ट बन गया तो अग्र अभिक्रिया है, कौन सी अभिक्रिया है, अग्र अभिक्रिया है। और प्रोडक्ट से वापस रिएक्टेंट बन गया तो वो क्या है, वो है पश्च अभिक्रिया। पर अगर कोई अभिक्रिया जिसमें केवल, केवल क्रियाकारक से उत्पाद बन रहे हैं तो वो हम बोलेंगे अग्र अर्ध अभिक्रिया, अग्र दिशा में चल रही है, ठीक है। तो और अगर वही अभिक्रिया वापस से प्रोडक्ट से क्रियाकारक में लेके आ रही है तो उसे हम बोलेंगे पश्च अग्र अर्ध अभिक्रिया, हाफ रिएक्शन ही होती है वो। अगर मैंने उस रिएक्शंस में ऐसे देखा कि क्रियाकारक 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 कन्वर्ट हो रहा है किसमें, प्रोडक्ट में, और प्रोडक्ट कन्वर्ट हो रहा है क्रियाकारक में, आर कन्वर्ट हो रहा है पी में और पी कन्वर्ट हो रहा है आर में, तो भैया ये रिएक्शन जिसमें अग्र और पश्च दोनों अभिक्रियाएं चलती है, दोनों दिशाएं चलती है, तो उसे हम बोलते हैं क्या, उत्क्रमणीय अभिक्रिया। क्या बोलते हैं भाई, उत्क्रमणीय अभिक्रिया बोलते हैं। किसको, उस अभिक्रिया को जिसके बारे में अभी मैं आपको बोल रहा हूँ, उत्क्रमणीय रिवर्सिबल रिएक्शन।
ठीक है, क्या बोलते हैं उसे? रिवर्सिबल। जबकि वो जो अग्र और पश्च आदि आदि चल रही थी वो कौन सी थी? अनुत्क्रमणीय, इरिवर्सिबल रिएक्शंस होती है। अब इसका एग्जांपल देखना है, एक एग्जांपल समझो फिर उसको आप आगे उत्क्रमणीय रिएक्शंस को बात हम बात कर लेंगे क्या होगा। सपोज करें एक बर्तन लिया आपने, एक कांच का बीकर लिया हुआ है या एक कांच का आपने बर्तन लिया हुआ है, वो आपको ट्रांसपेरेंट होना चाहिए, दिखना चाहिए, ठीक है, उसमें जो पानी भरा है वो, ठीक है। तो देखना अगर आप उस रिएक्शंस में देखना चाहें तो उसे गर्म करो, पानी भर के उसे गर्म करो, बंद कर दो उस ढक्कन को, तो आप देखोगे कि शुरुआत में थोड़ी सी पानी जो होता है वो वाष्प में कन्वर्ट होगा, और वाष्प जैसे ही वापस जाके उसके टॉप पे टकराएगी तो वो बर्तन से वापस ढक्कन से पानी में कन्वर्ट हो जाएगी। तो देखो पानी लिक्विड था, लिक्विड से गैस में कन्वर्ट हुआ और गैस वापस से लिक्विड में कन्वर्ट हुई। तो एक चीज मुझे समझ में आई कि इसमें दोनों दिशा चल रही है ना, पानी लिक्विड से गैस में कन्वर्ट हो रहा है, गैस से वापस लिक्विड में भी आ रहा है, आ रहा है कि नहीं आ रहा? इसका मतलब वो कौन सी रिएक्शंस होगी? वो रिएक्शन होगी रिवर्सिबल रिएक्शन, सही है। अब एक बात और समझ में आई कि सर रिवर्सिबल रिएक्शंस के लिए एक इंपॉर्टेंट पॉइंट होना चाहिए कि पात्र जो होना चाहिए, जो बर्तन जो होना चाहिए वो बंद होना चाहिए, या बोलो क्लोज सिस्टम होना चाहिए। सोचिए मैं आपको क्या पढ़ा रहा हूँ, याद आ रहा है ना क्या पढ़ा रहा हूँ? ये पढ़ा रहा हूँ कि वो चार चैप्टर मुझे पढ़ाऊँ तो बहुत अच्छे से समझ में आए, उनकी सबकी बेसिक पढ़ा रहा हूँ, समझे। तो बंद पात्र में होती है, बात समझ में आ रही है। दूसरी दिशा, इनमें दोनों दिशाओं में चलती है, बोलो चलती है दोनों दिशाओं में, बिल्कुल सही बात है। उत्क्रमणीय अभिक्रियाएं कहलाती है। अब एक और बात सुनना, उन्हीं उत्क्रमणीय अभिक्रियाओं के लिए अगर उत्क्रमणीय अभिक्रिया चल रही है तो सोचिए वो जो बर्तन है उसे बंद करके रखो तो थोड़ी देर बाद में आपको ये कंफर्म नहीं होगा कि पानी भाप में बदल रहा है, भाप पानी में बदल रही है, वो अजीब अलग ही अवस्था दिखाई देने लगेगी। और उस अवस्था को ऐसा लगेगा ही नहीं कि सर अब पहले तो पता चल रहा था कि पानी बॉईल हो रहा है और वो कन्वर्ट हो रहा है किसमें, वेपर में। अब वेपर कन्वर्ट हो रही है लिक्विड में, पर बाद में कुछ टाइम बाद एक स्टेबिलिटी आ जाती है, उसे हम बोलते हैं साम्य, क्या बोलते हैं, साम्यावस्था, इक्विलिब्रियम। क्या बोलते हैं उसे, इक्विलिब्रियम। तो साम्यावस्था आपने नाम सुना होगा या आपने कभी किसी टीचर ने पढ़ाया होगा तो उसमें उसने कभी भी जब पढ़ाया था उसमें अभी दिमाग बिठा लो कि साम्यावस्था आती है और केवल केवल रिवर्सिबल रिएक्शन में आती है, उत्क्रमणीय अभिक्रिया में ही ये कंडीशंस मिलती है, अदरवाइज किसी दूसरी अनुत्क्रमणीय अभिक्रिया में कभी भी साम्यावस्था नहीं आएगी। या बोलो कि आपको किसी अभिक्रिया के बारे में बोला गया है कि ये साम्यावस्था है तो आप सोच लो कि ये उत्क्रमणीय दोनों दिशाओं में चल रही है, समझ में आ रही है? तो साम्यावस्था एक ऐसा पॉइंट हो गया जो दोनों डायरेक्शंस में चलता है, दोनों दिशाओं में चलता है। ठीक है भाई, तो दोनों दिशाओं में जब चलेगा तो उसे हम बोलेंगे क्या? उत्क्रमणीय अभिक्रिया। और उसमें जो अवस्था प्राप्त होगी उसे हम बोलेंगे साम्य अवस्था। और साम्य अवस्था, अब देखो बहुत सारे बोलते हैं सर साम्य अवस्था और साम्य अलग अलग चीज है क्या? कुछ ही अलग चीज नहीं है। जिसको बोलने में जोर आता है वो साम्य बोल के रह जाता है, और जो पूरा बोल रहा है वो इक्विलिब्रियम साम्य अवस्था बोलता है। समझ में आया? यही अंतर है बस। ये हो गया डायरेक्शंस का अंतर। ठीक है, अब बात कर लो किसके आधार पे, ऊष्मा के आधार पे। मेरे हिसाब से इसको तो मैंने आपको क्लासरूम में ऑफलाइन में पढ़ा भी दिया। ऊष्माक्षेपी, फिर भी आप सोचिए समझना अच्छे से, बहुत शॉर्ट है। ऊष्माक्षेपी ऐसी अभिक्रियाएं जिनमें ऊष्मा का अवशोषण उत्सर्जन, सही है, दो चीज होती है। ऊष्माक्षेपी, ऊष्मा जो होती है उसका उत्सर्जन होना जरूरी है, उसे बोलेंगे क्या? ऊष्माक्षेपी। ठीक है, अवक्षेपण उत्सर्जन, सर कैसे पता चलेगा ये अभिक्रिया ऊष्माक्षेपी है? प्रैक्टिकली, प्रैक्टिकली आप कभी कोई अभिक्रिया कराओ, लैब में जाएं, लैब में जाके जैसे ही कोई टेस्ट ट्यूब में आपने केमिकल को मिलाया और वो अगर वो ऐसे बोला जाए, जो लैब असिस्टेंट बोले आपको कि इससे दूर रहना, ये फूट सकता है, ये बहुत गर्म होता है, उसे आप पकड़ के लिए एक फोर्स से पक-, फोर्सेस से पकड़ो या वो पकड़ोगे ना, तो इसका मतलब वो हीट को उत्सर्जित कर रही है, है ना। और अगर ऊष्मा उत्सर्जित हो रही है तो उस अभिक्रिया को बोलते हैं ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया। और यही अगर ऊष्मा अवशोषित हो रही है, एब्जॉर्ब हो रही है, तो उसमें बोलेंगे हम ऊष्माशोषी। Exothermic, exo that is endothermic. ठीक है, तो ऐसी रिएक्शन जिसमें आपको एनर्जी देनी पड़े तो उसे हम बोलते हैं क्या? एंडोथर्मिक, ऊष्माशोषी रिएक्शन। ठीक है, अब ध्यान से फिर से समझना, ऊष्माशोषी अभिक्रिया आपने कैसे देखा प्रैक्टिकली? प्रैक्टिकली में अगर कोई रिएक्शन करानी है आपको, कोई उत्पाद चेक करना है, प्राप्त करना है, तो आप क्या करते हैं, दो केमिकल को मिलाते हैं और उसके बाद में बर्नर चला के उसे गर्म करते हैं, चलाते हैं ना, बर्नर चलाओ, ऑन करो और उसे, उसे गर्म करो। तो इसका मतलब आप ए और बी दोनों को कन्वर्ट करना चाहते हैं, उसके साथ साथ उसे ऊर्जा भी दे रहे हैं, तो प्लस में ऊर्जा दी जाए, क्रियाकारकों की तरफ प्लस लिखा हुआ हो तो ऊष्माशोषी है, क्रियाकारकों की तरफ प्लस नहीं लिख के माइनस लिखा हो तो ऊष्माक्षेपी है। अब क्रियाकारकों की तरफ प्लस नहीं लिख के ऊष्मा उत्पाद की तरफ लिखी हुई हो प्लस में तो ऊष्माक्षेपी है, और अगर माइनस में तो ऊष्मा शोषी है। बहुत अच्छा एग्जाम्पल होता है ये। क्वेश्चंस आपको खूब बार पूछे जाते हैं कि बताओ रिएक्शन लिख देता है प्लस क्रियाकारक की तरफ लिख देता है या माइनस लिख देता है, पूछता है बताओ अभिक्रिया कौन सी होगी, उष्मा शोषी होगी या उष्मा क्षेपी होगी। ठीक है, अब चलते हैं हम नेक्स्ट पॉइंट पर। देखिए अब हम बात करेंगे किसके बेस पे, अब हम बात करेंगे अभिक्रिया के वेग के आधार पे। बस इतना ही पॉइंट लेंगे आज के लिए, कल बाकी की क्लास को कल आगे बढ़ाएंगे। ठीक है, देखिए अब हम बात कर रहे हैं कुछ पॉइंटों को लेके अभिक्रिया के वेग स्पीड के आधार पे। तो कुछ अभिक्रिया होती है जो हमारे पास कुछ सेकंड में पूरी हो जाती है, उसे बोलते हैं हम तीव्र अभिक्रिया, काम आएगी। कुछ अभिक्रिया ऐसी होती है जो बहुत स्लो होती है, उन्हें हम बोलते हैं स्लो रिएक्शन। और कुछ लोग कुछ लोग ऐसे भी बोलते हैं कि सर जैसे कि लोहे पे जंग लगना लगना ये भी रिएक्शन है ना सर, ये तो छह महीने में पूरी होती है, तो इतनी भी स्लो नहीं, उन्हें हम बोलेंगे तो सही वेरी स्लो रिएक्शन। पर इन तीनों में से फास्ट रिएक्शन, स्लो रिएक्शन और वेरी स्लो रिएक्शन में से हम केवल और केवल स्लो रिएक्शन जो सेकंडों की जगह मिनट में आवर्स में पूरी होती हो, उन रिएक्शंस के बारे में ही हम इन चैप्टर में पढ़ते हैं। फास्ट रिएक्शन हमें कंफर्म नहीं होती, हम उनको इंस्टेंटली चेक नहीं कर पाते, इसलिए वो हमारे लिए इम्पोर्टेंट नहीं रहती है, हमारे बोल कि हम उसमें ज़्यादा ज़्यादा रिसर्च नहीं कर पाते। और बहुत स्लो होती है, छः महीने तक कौन वेट करेगा, तो वो रिएक्शंस भी हमारे लिए अच्छी नहीं होती। हम बात करते हैं किसकी, स्लो रिएक्शंस की। ठीक है, तो देखो अब इसमें हमारे पास पॉइंटों को पढ़ लेते हैं। क्या, तीव्र अभिक्रिया, फास्ट रिएक्शन, जितनी भी ब्लास्ट होने वाली रिएक्शंस होती है वो बहुत फास्ट होती है, तभी तो हम ब्लास्ट हो जाता है, वो कंट्रोल में नहीं रहती। और स्लो रिएक्शन जो होती है अभिक्रिया, इस रिएक्शंस में हम चेक करते हैं कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज और मॉलिक्यूलर प्रॉपर्टीज और order of reactions. Chemical kinetics में पढ़ाऊंगा आपको मैं कि धीमी रिएक्शन क्या होती है, तीव्र रिएक्शन क्या होती है। ठीक है, तो ये रिएक्शंस की स्पीड के आधार पर रिएक्शंस को कैटेगराइज कर दिया। ठीक है भाई, अब देखिए रिएक्शंस में एक नया झंझट और आता है, क्या वो आता है सांद्रता का, कंसंट्रेशन। इस सांद्रता को हम बोलते हैं क्या, सक्रिय द्रव्यमान, एक्टिव मास। ध्यान से समझना, सांद्रता या एक्टिव मास, ठीक है, सक्रिय द्रव्यमान। देखिए क्या होता है, आप ऐसे बोल लो कि अगर हम किसी विलयन में, किसी सॉल्यूशन में, किसी मिक्सचर में उसके एक थोड़े से टुकड़े को बाहर निकालें और उसमें जो सॉल्यूट और सॉल्वेंट होते हैं उनके बारे में कंफर्म कर लें तो वही उसकी क्या होती है, सांद्रता या कंसंट्रेशन या एक्टिव मास होता है वो। जैसे सुनना, माना एक गिलास पानी है, उसको हमने शरबत बना लिया, उसमें पांच चीनी मिला दी और जो भी बनाना है वो शरबत बन गया, वो बन गया, मीठा है वो। उसके एक एम एल पानी को निकालो, एक एम एल के जानते हो एक एम एल कितना होता है, उस एक एम एल पानी में कितना शुगर कंटेंट है वो उसकी कंसंट्रेशन हो जाती है। ठीक है, वो कंसंट्रेशन किस में आएगी, प्रति मिलीलीटर में आएगी। माना कि उसमें दस चीनी के अणु मिले तो दस अणु प्रति एम एल होगी, सही बात है। तो ये हमारे पास क्या आ गई, उसकी सांद्रता आ गई। अब जैसे कि आप दूध बेचने वाले को देखते हो तो दूध बेचने वाला क्या करता है, दूध बेचने वाला कभी कभी पानी मिलाता है, तो उसमें कंसंट्रेशन क्या आएगी, वो किस में मिला रहा है, पानी किस में मिला रहा है, दूध में। तो आप सोचिए आपके पास ज़्यादा जो है वो है मिल्क, वो है सॉल्वेंट, उस सॉल्वेंट में मिक्स कर रहे हैं किसको, उसमें मिक्स कर रहे हैं हम लिक्विड को, जल को, है ना। तो ये जो जल होगी, इस जल की सांद्रता कितनी आएगी, अब ये कितने में मिलाया, माना कि सौ लीटर दूध था, उस सौ लीटर दूध में चालीस लीटर पानी मिला दिया या बीस लीटर पानी मिला दिया, तो लीटर प्रति, और लीटर में मिलाया ना, लीटर प्रति लीटर, ये आपके पास क्या आ जाएगी, सांद्रता की इकाई आ जाएगी। तो यूनिट हमारे काम की चीज रहेगी, और जो यूनिट मेजर का ऐसे मेजरली काम आती है उस, उस यूनिट को मैं यहाँ लिख रहा हूँ ग्राम पर लीटर में मैक्सिमम बार आपको मिलेगी, मिलीग्राम में कभी-कभी मिलेगी, और मोल पर लीटर में बहुत बार मिलेगी। ठीक है, ग्राम पर लीटर में आपको सॉल्यूशन में मिलेगी और मोल पर लीटर में आपको सॉल्यूशन और गैसियस जो स्टेज होती है उसके बारे में उसमें मिलेगी। ठीक है, तो ये हो जाती है क्या, सांद्रता। ठीक है भाई, तो यहाँ तक हमने बहुत बेसिक बेसिक पढ़ा, और पढ़ेंगे अगले वाले चैप्टर में के बारे में कि हाँ आगे क्या क्या पढ़ना होगा हमें। तो देखिए अब हम बात को ले जाएंगे कहाँ, रे उत्क्रमणीय अभिक्रियाओं में। ठीक है, और वहां से हम चल जाएंगे किसमें, साम्यावस्था में, और साम्यावस्था को पूरा पढ़ेंगे, वो के पी के सी जो भी है ना, सब के एस पी कैसे निकालते हैं, सब कुछ कवर करके उसी के साथ साथ आयनिक को भी कवर करेंगे, ionic equilibrium को भी कवर करेंगे। ठीक है, जब ये चैप्टर पूरा हो जाएगा फिर केमिकल काइनेटिक्स में अपने आप एंट्री हो जाएगी। ठीक है, आप पढ़ते जाओ और इनसे रिलेटेड क्वेश्चंस मैं आपको एक दिन बाद में भेजूंगा कि इसके क्वेश्चंस कौन-कौन से हैं और कैसे कैसे आएंगे, कैसे कैसे पूछे गए हैं, क्या सॉल्यूशन होगा उनका। ठीक है, हो सकता है उसका वीडियो बना दे अपन, क्वेश्चंस पे बेस पे वीडियो बनाएंगे। ठीक है, ओके जी, thank you.